जय जिनेन्द्र, स्वागत है आपका कुंद कुंद कहान भक्ति पाठशाला में।
पूर्व की कक्षा में हमने प्रतिक्रमण का स्वरूप और उसकी विधि अर्थ सहित समझी। सामायिक पाठ का हमने विधि और उसका महत्व समझा। आज हम सामायिक पाठ का उच्चारण और उसका अर्थ समझेंगे। प्रस्तुत सामायिक पाठ आचार्य अमित गति देव द्वारा विरचित पंडित युगल जी कोटा द्वारा पद्यानुवाद किया गया है। अगला चरण, ओम नमः सिद्धेभ्यो, ओम नमः सिद्धेभ्यो, ओम नमः सिद्धेभ्यो। सामायिक पाठ तीन प्रकार से किया जाता है, सम्यक्त सामायिक, श्रुत सामायिक और चारित्र सामायिक। तथा उत्तम, मध्यम और जघन्य समय की अपेक्षा से भी इसके तीन भेद के हैं। उत्तम सामायिक छह घड़ी यानी एक वन फोर्टी फोर मिनट की, मध्यम सामायिक चार घड़ी यानी कि नाइन्टी सिक्स मिनट की और जघन्य सामायिक दो घड़ी यानी फोर्टी एट मिनट्स की मानी जाती है। सामायिक का महत्व बताते हुए श्रावक और श्राविका के बारह व्रतों में प्रथम में शिक्षा, प्रथम शिक्षाव्रत के रूप में नौवें स्थान पर सामायिक को रखा गया है। श्रावक प्रतिमाओं में सामायिक को तीसरी प्रतिमा के रूप में लिया गया है। पांच प्रकार के चारित्र में प्रथम स्थान पर सामायिक को रखा गया है तथा षट आवश्यक में भी प्रथम स्थान पर सामायिक को रखा गया है। इस प्रकार इस प्रकार मनुष्य जन्म की सार्थकता के लिए सामायिक करना आवश्यक कर्तव्य होता है। पूर्व के वीडियो में बताई गई नौ सूत्रों को बोलकर सामायिक अंगीकार करते हैं। उसके पश्चात 48 मिनट तक मन वचन काय के द्वारा एकाग्रता ग्रहण करके काय के 32 दोषों को टालते हैं, जिसमें 10 मन के, 10 वचन के और 12 काय योग के दोष माने गए हैं। इस प्रकार पूर्ण रूप से सामायिक को एकाग्रता पूर्वक अंगीकार करके सामायिक पाठ प्रारंभ करते हैं। सत्वेषु मैत्रीं गणेषु प्रमोदं क्लिष्टेषु जीवेषु कृपापरत्वं माध्यस्थे भावं विपरीतवृत्तो सदा ममात्मा विदधातु देव। अर्थात हे देव, मेरे आत्मा का निरंतर संपूर्ण जीवन सभी जीवों के ऊपर मैत्री भावपूर्ण हो। यहाँ पर मैत्री की चार भावनाओं को भाते हुए कहते हैं कि सभी गुणीजनों में प्रमोद भाव हो, दुखी जीवों में दया भाव और विपरीत आचरण करने वालों में माध्यस्थ भाव को सभी धारण करें। शरीरतः कर्तृत्वमनंत शक्ति विभिन्नमात्मानमपास्तदोषं जिनेन्द्र दो कोशादिव खड्गयष्टित प्रसादेन ममास्तु शक्ति। अर्थात जिस प्रकार म्यान में से तलवार भिन्न की जाती है, उसी प्रकार अनंत शक्तिवान और दोषों से रहित इस आत्मा को शरीर से भिन्न करने के लिए हे जिनेन्द्र देव, आपके प्रसाद से मुझे शक्ति लाभ हो। दुखे सुखे वैरिणि बंधुवर्गे योगे वियोगे भवने वने वा। निराकृत शेष ममत्व बुद्धे समं मनो मे अस्तु सदा नाथ। अर्थात हे देव, संपूर्ण ममत्व बुद्धि से रहित मेरा मन सर्व दुख सुख बैरी बंधु वर्ग संयोग से वियोग से सबसे निवृत्त हो और इन सब भावों में मेरा समभाव हो। मुनीश लीनाविव किलिताविव स्थिरो निखाताविव बिंबिताविव पादो त्वदीयो मम तिष्ठतां सदा तमोधुनानो अधिदीपकाविव। अर्थात हे मुनीश, आपके द्वारा चरण कमल मेरे हृदय में सर्वदा लीन रहे, इस तरह स्थिर रहे, इस तरह गड़े रहे कि कीलित हुए की भांति प्रतिबिंबित में तथा अंधकार को नाश करने वाले दीपक की तरह स्थिर रहे। एकेन्द्रियाद्य यदि देव देहिनः प्रमादतः संचरता इतस्ततः क्षता विभिन्नना मिलिता निपीडितासु तदस्तु मिथ्या दुरन्तु तिष्ठं तदा। अर्थात हे देव, इधर उधर संचरण करते हुए, यत्र तत्र विचरण करते हुए किसी भी एकेंद्रिक आदि जीवों की यदि मुझसे प्रमाद से हिंसा हुई हो, उन्हें दुख पहुंचा हो, उन्हें तोड़ा गया हो, नष्ट किया गया हो, कहीं मिलाया गया हो, तो यह मेरा सभी असद्व्यवहार मिथ्या हो। विमुक्ति मार्ग प्रतिकूल वर्तिना मया कषाय क्षय शेष दुर्धिया। चारित्र शुद्धेर्दय कारिलोपम तदस्तु मिथ्या मम दुष्कृतं प्रभो। अर्थात हे प्रभु, मोक्ष मार्ग के प्रतिकूल व्यवहार करने वालों और दुर्बुद्धि से मैंने कषाय और इंद्रियों के अधीन होकर जो चारित्र की शुद्धि का लोप किया हो, तो हे प्रभु, वह मेरा सभी दुष्कृत्य मिथ्या होवे। विनिंदनालोचन गरणैरहं मनोवचः काय कषाय निर्मितम् निहम्मि पापं भवदुःखकारणं विषावशं मंत्रगुणैरिवाखिलम्। अर्थात हे प्रभु, जिस प्रकार वैद्य मंत्र की सामर्थ्य से संपूर्ण विष को नष्ट कर देता है, उसी प्रकार मैं भी मन, वचन और काया के निमित्त से किए गए सभी पापों की निंदा करता हूँ, आलोचना करता हूँ, गर्हा करके उन सब पापों को नष्ट करता हूँ। अतिक्रमं यद्विमते त्वरतिक्रमं जिनातिचारं सुचरित्रकर्मणः व्यधामनाचारमपि प्रमादत प्रतिक्रमं तस्य करोमि शुद्धे। अतः हे जिन, मैंने महामोह भाव और प्रमाद से जो सम्यक चारित्र का अतिक्रम और व्यतिक्रम किया है, उसमें अतिचार अनाचार लगाए हैं, उस रूप प्रवृत्ति की है, इसीलिए चारित्र के शुद्धि के लिए मैं प्रतिक्रमण करता हूँ। क्षतिं मनः शुद्धि विधेरतिक्रमं व्यतिक्रमं शीलव्रतेर्विलङ्घनं प्रभो अतिचारं विषयेषु वर्तनं वदनत्यनाचारमिहातिसक्तताम्। अर्थात हे प्रभु, मानसिक शुद्धि की हानि को अतिक्रम कहते हैं और शील रूपी बाढ़ के उल्लंघन करने को व्यतिक्रम कहते हैं। विषयों में प्रवृत्ति करने को अतिचार कहते हैं और विषयों में अत्यधिक लीनता होने को अनाचार कहते हैं। मुझसे हुए इन दोषों का मैं प्रायश्चित करता हूँ, इसलिए सामायिक करता हूँ। दर्थ मात्रा पदवाक्यहीनं मया प्रमादाद्यदि किञ्चनोक्तं तन्मे क्षमित्वा विदधातु देवी सरस्वती केवलोधलब्धिम्। अर्थात हे प्रभु, प्रमाद से मैंने कुछ भी अर्थ, मात्रा, पद और वाक्य में हीन या अधिक अक्षर होने से या अशुद्ध उच्चारण होने से मेरी उन सभी की जो गलती हुई हो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। हे सरस्वती देवी, मेरे लिए केवल ज्ञान की प्राप्ति में सहायक बने। बोधि समाधि परिणाम शुद्धि स्वात्मोपलब्धि शिव सौख्य सिद्धि चिंतामणिं चिंतित वस्तुदाने त्वां वन्द्यमानस्य ममास्तु देवी। अर्थात हे सरस्वती देवी, चिंतवन की हुई वस्तु के प्रदान करने में चिंतामणि के समान मुझे वंदना करने वाले मेरे लिए सम्यक्त ज्ञान, समाधि, परिणामों की शुद्धि के लिए शुद्ध आत्मा की प्राप्ति और मोक्ष सुख की सिद्धि हो।
ऐसी उत्तम भावना करते हैं। यह स्मरते सर्वमुनीन्द्र वृन्देर्यः स्तुते सर्वनरामरेन्द्रे। योगीयते वेद पुराण शास्त्रे स देव देवो हृदय ममस्ता। हे प्रभु, जिसका सर्व मुनि समुदाय स्मरण करते हैं, जिनकी चक्रवर्ती और देवेंद्र आदि सौ सौ इंद्र स्तुति करते हैं, वेद पुराण और शास्त्रों में जिसका गान किया जाता है, वह देवादिदेव अरहंत देव मेरे हृदय में निवास करो। यो दर्शन ज्ञान सुख स्वभाव समस्त संसार विकार बाह्य समाधिगम्यं परमात्म संज्ञ स देव देवो हृदय ममास्ता। अर्थात हे प्रभु, जो अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान और अनंत सुख स्वरूप है, जो संपूर्ण सांसारिक विकारों से रहित है, जो समाधि गम्य है और जो परमात्मा इस नाम को प्राप्त हुए हैं, वह देवादिदेव अनंत भगवान मेरे हृदय में निवास करो। निषूदते यो भव दुख जालं निरीक्षते यो जगदंतरालम यो अंतरंगो योगी निरीक्षणीय स देव देवो हृदय ममास्ताम। अर्थात संसार के दुख समुदाय को जिसने नष्ट कर दिया है, जो संपूर्ण चराचर जगत को देखता है, जानता है, जो अध्यात्म अवस्था को प्राप्त हुआ है और जिसको योगी लोग ही देख सकते हैं, ऐसे श्री देवादिदेव अनंत भगवान मेरे हृदय में निवास करो। विमुक्ति मार्ग प्रतिपादको यो यो जन्म मृत्युर्व्यसनातीतः त्रिलोकलोकी न विलोक कलंकः स देव देवो हृदय ममास्ताम। अर्थात हे प्रभु, जिसने मोक्ष मार्ग का निरूपण किया है, जो जन्म मरण और दुखों से रहित है, जो अपने दिव्य ज्ञान से तीनों लोकों को जानता है, जो शरीर रहित है और जो निर्दोष है, ऐसे देवादिदेव श्री सिद्ध भगवान मेरे हृदय में निवास करो। कोड़ीकृता शेष शरीर वर्गा रागादयो यस्य न सन्ति दोषा निरिन्द्रियो ज्ञानमयो न पाय स देव देवो हृदय ममस्ताम। अर्थात हे देव, जो संपूर्ण प्राणी वर्ग को जिसने अपने अधीन कर लिया हो, रागादिक विकारी दोष विकार भावों को पूर्णतः नष्ट कर दिया हो, जो इंद्रियातीत हो, जो ज्ञान स्वरूप हो और जो सर्व अपायों से रहित हो, वह देवादिदेव मेरे हृदय में निवास करो। यो व्यापको विश्वजनीन वृत्ते विसिद्धो विबुद्धो घृत कर्म बंध ध्यातो धुनीते सकलं विकारं स देव देवो मम हृदये ममस्ताम। अर्थात जो संसार के संपूर्ण व्यापारों, ज्ञान दर्शन का व्यापार रूप से जो व्याप्त है, जो सिद्ध है, जो बुद्ध अवस्था को प्राप्त है, जो कर्म बंधन से रहित है और जिनका ध्यान करने से संपूर्ण विकार नष्ट हो जाते हैं, वह देवादिदेव मेरे हृदय में निवास करो। न स्पर्श्यते कर्म कलंक दोषे यो ध्वांत संग घेरे तिग्मरश्मि। निरंजनः नित्यमनेकमेकं तं देवमाप्तं शरणं प्रपद्ये। अर्थात हे प्रभु, जिस प्रकार सूर्य को अंधकार स्पर्श नहीं कर सकता, उसी प्रकार द्रव्य कर्म और भाव कर्म के सभी दोष आपको स्पर्श भी नहीं कर सकते। जो निरंजन है, नित्य है, एक रूप होकर भी अनेक रूप है, उन परम देवादिदेव अनंत प्रभु को मैं नमस्कार करता हूँ और उनकी शरण प्राप्त करना चाहता हूँ।
विभासते यत्र मरीचिमाली न विद्यमाने भुवनावभासी। स्वात्मस्थितं बोधमय प्रकाशं तं देवमाप्तं शरणं प्रपद्ये।
अर्थात जिसके विद्यमान रहते हुए बाह्य जगत को प्रकाश देने वाले सूर्य भी शोभायमान नहीं होता है और अपने स्वरूप में स्थित है, जो बोधमय प्रकाश से प्रकाशित है, सो पर प्रकाशी है, उन परम देव की शरण में मैं शरण ग्रहण करता हूँ।
विलोक्यमाने सति यत्र विश्व विलोक्यते स्पष्टमिदविविक्ततं शुद्धं शिवं शान्तमनाद्यनन्तं तं देवमाप्तं शरणे प्रपद्ये।
जिनके द्वारा संपूर्ण संसार को देखने पर यह अलग अलग स्पष्ट दिखता है, जो शुद्ध है, शांत है, आदि और अंत से रहित हैं, मैं उन देवादिदेव की शरण ग्रहण करता हूँ।
येन शतामन्मन्थमान मूर्छा विषाद निद्रा भय शोक चिंता क्षतोऽनेलेव तरुप्रपञ्चस्तं देवमाप्तं शरणं प्रपद्ये।
अर्थात जिस प्रकार अग्नि वृक्ष समुदाय को नष्ट कर देती है, उसी प्रकार जिसने काम, मान, मूर्छा, विषाद, निद्रा, भय, शोक और सभी प्रकार के कषायों को नष्ट कर दिया हो, चिंता को भी नष्ट कर दिया हो, मैं ऐसे श्री देवादिदेव की शरण ग्रहण करता हूँ।
न संस्तरोष्मान तृणं न मोदिनी विधानतो नो फलको विनिर्मितः। यतो निरस्तात क्षयकषाय विध्वस सुधीमिरात्मैक सुनिर्मलोत्मत।
अर्थात जबकि इंद्रिय और कषाय रूपी शत्रु को नष्ट कर देने से केवल आत्मा ही अत्यंत निर्मल माना गया है, तब शैया, पत्थर, घास, पृथ्वी और फलक आदि अन्य वस्तु कुछ भी योग्य नहीं है। यह जानकर जिसने सर्व पर पदार्थों का विकल्प छोड़ दिया है, वैसे देव को मैं नमस्कार करता हूँ। न संस्तरो भद्र समाधि साधनं, न लोक पूजा न च संघमेलम। यतस्ततो अध्यात्मरतो भावनीश विमोच्य सर्वामपि बाह्यवासनाम्। अर्थात हे कल्याणाकांक्षी, जिस प्रकार शैया भी समाधि का कारण नहीं है, लोक पूजा भी समाधि का कारण नहीं है और संघ सम्मेलन भी समाधि का कारण नहीं है, तो तू संपूर्ण बाह्य वासना को छोड़कर निरंतर आत्म ध्यान में रत हो जा। न सन्ति बाह्य मम केचनार्थां भवामि तेषां न कदाचनाहम्। इत्थं विनिश्चित्य विशुच्य बाह्यं स्वस्थ सदा त्वं भव भद्रमुक्तये। अर्थात बाहरी कोई भी पदार्थ मेरे नहीं है और मैं भी किसी का नहीं हूँ। इस प्रकार निश्चय करके हे भद्र, संपूर्ण बाह्य वस्तुओं का त्याग करो एवं मुक्ति के लिए सदा अपनी आत्मा में स्थिर रहो, ऐसी प्रेरणा ग्रहण करो। आत्मानमात्मन्यवलोकमानस्त्वं दर्शन ज्ञानयोन विशुद्ध एकाग्रचित्तः खलु यत्र तत्र स्थितोऽपि साधुर्लभते समाधिम्। अर्थात हे प्रभो, दर्शन और ज्ञान स्वरूप तथा विशुद्ध अपनी आत्मा में ही अपने को देखना, जिस कारण जिस समय साधु आत्मा में एकाग्र चित्त होकर स्थिर होता है, उसी समय वह समाधि को धारण करता है। एकः सदा शाश्वतिको ममात्मा विनिर्मलः साधिगम्य स्वभावः। बहिर्भावा सत्यपरे समस्ता न शाश्वता कर्म भवा स्वकीया। अर्थात यह मेरा आत्मा सर्वदा एक है, नित्य है, निर्मल है, शांत स्वभावी है। बाकी के संपूर्ण बाहरी भाव मुझसे भिन्न है, बहिर्भाव है और ये सभी कर्म जनित हैं। यस्यास्ति नैक्यं वपुषापि साध्यं तस्याति किं पुत्रकलङ्कमित्रे। पृथक्कृते चर्मणि रोमकूप कुतो हि तिष्ठन्ति शरीर मध्ये। अर्थात जिसकी शरीर के साथ भी एकता नहीं है, जिसकी पुत्री, स्त्री और मित्र के साथ भी एकता कैसे हो सकती है? क्योंकि चमड़े के शरीर से अलग करने पर इस शरीर में रोमकूप कैसे रह सकते हैं? इसीलिए शरीर और मैं आत्मा दोनों सर्वथा भिन्न भिन्न है। संयोग तो दुख मनेक भेदम यतोशनुते जन्म वने शरीरी। तत् स्त्रीधासो परिवर्जनीनो ईयासुना निवृत्तिमात्मनीनाम। अर्थात यह प्राणी जिस कारण इस जन्म रूपी जंगल के संयोग के कारण अनेक प्रकार के दुखों को उठाता है, भोगता है, इसीलिए अपने आत्मा को मुक्त करने की इच्छा रखने वाले इन प्राणी को मन वचन काय से संबंध छोड़ देना चाहिए। सर्व निराकृत्य विकल्प जालम संसार कांतार निपात हेतुम विविक्तमात्मानमन्वेक्षमाणो नीलीयसे त्वं परमात्म तत्वे। अर्थात संसार रूपी जाल में पड़ने के कारण उन सभी विकल्प जालों को छोड़कर, क्योंकि यह सारे विकल्प द्वंद्व आत्मा से दूर ले जाने वाले हैं, तो उन सब का आश्रय छोड़ देने वाले, अपने आत्मा में स्थिर रहने वाले, अपनी आत्मा के स्वरूप को देखने वाला, हे हे जीव, तू परमात्मा तत्व में लीन हो जा।
स्वयं कृतं कर्म यदात्मना पुरा फलं तदीयं लभन्ते शुभाशुभम्। परेण दत्तः यदि लभन्ते स्फुटं स्वयं कृतं कर्म निरर्थकं तदा।
अर्थात पहले जो प्राणी ने पूर्व कर्म में कर्म किए हैं, उन्हीं का अच्छा या बुरा फल वह प्राणी भोगता है। यदि है जीव ऐसा नहीं माना जाए तो वह दूसरों के द्वारा प्रदत्त फल को भोगता है। इस तरह तो मिथ्यात्व का पोषण होगा, तो स्वतः किए हुए कर्म निरर्थक हो जावेंगे। अतः सभी जीव अपने ही कर्मों का भोक्ता स्वयं ही होते हैं, पर द्रव्य करता नहीं होता।
निजार्जितं कर्म विहाय देहिनो न कोऽपि कस्यापि ददाति किंचन। विचारयन्नेव मनन्यमासं परो ददातीत विमुच्य शेमुषिम्।
अर्थात स्वतः अर्जन किए हुए कर्म को छोड़कर दूसरा कोई भी इस प्राणी को कुछ भी नहीं कर सकता, ना सुखी कर सकता है ना दुखी कर सकता है। ऐसा समझकर और अनन्य मन होकर दूसरा देता है, इस प्रकार का चिंतन भी छोड़ देना चाहिए।
ये परमात्मा मित गतिबन्ध सर्वविविक्तो भृशमनवन्ध
शश्वदतिधीतो मनसि लभन्ते मुक्तिनिकेतनं विभवरं ते। अर्थात जो अपरिमित महात्मा वाले अथवा अमित गति आचार्य द्वारा वंदनीय, सर्वसंग से रहित और अत्यंत निर्दोष हैं, ऐसे परमात्मा का निरंतर चिंतन करते हैं। वे आत्मवैभव से परिपूर्ण मुक्ति स्थान को प्राप्त करते हैं और उनका स्मरण करने से हमें भी मुक्ति की प्राप्ति होगी। इस प्रकार की भावना व्यवहार सम्यक्त का कारण है। इति द्वात्रिशति वृत्ते परमात्मानमीक्षते यो अन्यगते चेतस्को यात्यसो पद्मं व्ययम्। अर्थात इस प्रकार जो अनन्य मनस्क होकर इन बत्तीसवें श्लोकों के द्वारा अपने आत्मा और परमात्मा का ध्यान करता है, वह अव्यय पद को प्राप्त करता है, यानी मोक्ष पद को प्राप्त करता है। हे भगवान, मेरे सारे कर्मों का क्षय हो, मुझे रत्नत्रय की प्राप्ति हो, मेरा समाधि मरण हो एवं अंतिम समय तक सच्चे देव शास्त्र गुरु की भक्ति में मन लगा रहे, ऐसी भावना है। निरतिचार पूर्वक सामायिक किस प्रकार से करनी चाहिए, इसके लिए आप पूर्व में प्रतिक्रमण की वीडियो अवश्य देखें।
मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये बहुत ही आसानी से अर्थ समझ में आ रहा होगा। यदि आपको कोई से भी शब्द में कोई कंफ्यूजन हो, कोई शंका हो तो आप अवश्य कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं। हम उसका समाधान करने का पूरा प्रयास करेंगे।
इस चैनल का उद्देश्य एकमात्र निर्दोष श्री जैन धर्म प्रभावना है और जैनिज्म के संबंधित सभी जानकारियां सबको प्राप्त हो, यही हमारा उद्देश्य है। आप हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Subscribe कीजिए। अपने सम्यक दर्शन को शीघ्र ही प्रकट करने का प्रयास करें। सभी स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें। जय जिनेंद्र।